केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी गवर्नार्स लेटेन गवर्नार्स आप सब को नवश्कार अनलॉक वन को दो सब्ता हो रहे हैं इस दवरान जो अनुभव आये हैं उसकी समिक्षा उन पर चर्चा हमें आगे के लिए बहुत उप्योगी हो सकती है आज की इस चर्चा में मुझे भी आपसे काफी कुछ जानने का अवसर मिलेगा ग्राउंड रियालिटी क्या है उसको समझने का अवसर मिलेगा आज की चर्चा के निकले पॉइंट्स आपके सुझाव देश को आगे की रणलिक्ति बनाने में अवश्य मदद करेंगी साथ यो किसी भी संकट से निपटने के लिए ताइमिंग का बहुत महत्व होता है सही समय पर लिए गए फैसलों ने देश में कोरोना संकरमन को नियंत्रित करने में बहुत मदद की है बविश में जब कभी भारत की कोरोना के खिलाब लड़ाई का अध्यान होगा तो ये दोर इसलिए भी याद किया जाएगा कि कैसे इस दोरान हमने साथ मिलकर के काम किया कोपरेटिव फर्डरिलिजम का सर्वोत्तम उधारन प्रस्थूत किया साथियों जब कोरोना दुनिया के अनेग देशों में चर्चा का विशव भी नहीं बना था तब भारत ने इस से निपटने के लिए तैयारिया शुरू कर दी थी फैसले लेने शुरू कर दिया थे हमने एक एक भारतिय की जिंदगी को बचाने के लिए दिन रात मेहनत की है बीते हपतों में हजारों की संख्या में हमारे भारतिय भाई भेहन विदेश से अपने वतन वापिस लौटे हैं बीते हपतों में लाखों की संख्या में प्रवासी स्रमीक अपने अपने गाउं पहुँचे हैं रेल, रोड, एर, सी, सारे मार्क करीब करीब अब खुल चुके हैं लेकिन इसके बावजूद हमारी इतनी जनसंख्या होने के बावजूद भारत में कोरोना, संक्रमन उस जैसा विनायस्कारी प्रभाव नहीं दिखा पाया जो दुनिया के और देशों में कोरोना ने आफ़त पैदा की हैं दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट्स, हेल्थ के जानकार, लोगडाउन और भारत के लोगों द्वारा दिखाये गए अनुसाचन की, आज भारी चर्चा हो रही है आज भारत में रिकवरी रेट पचांस पतितत से उपर चला गया है आज भारत दुनिया के उन देशों में अग्रणी है जहां कोरोना संक्रमीत मरीजों का जीवन बच रहा है कोरोना से किसी की भी मृत्यू दुखद है हमारे लिए किसी एक भारतिय की भी मृत्यू असहज करने देने वाली है लेकिन ये भी सच है कि आज भारत दुनिया के उन देशों में हैं जहां कोरोना की वज़े से सबसे कम रुत्य हो रही है अब अनेक राज्यों के अनुभव आज आत्मविश्वास जगाते हैं कि भारत कोरोना के इस संकट में अपने नुक्सान को सिमित करते हुए आगे बढ़ सकता है अपनी अर्थववस्ता को तेजी से समाल सकता है साथियों बीते दो हपते के अनलॉक वन ने हमें एक बड़ा सबग ये भी दिया है कि अगर हम नियमों का पारण करते रहें सारे दिशान दिर्दोशों को मानते रहे तो कोरोना संकट से भारत को कम से कम नुक्षान होगा इसलिए मास्क या फेस कवर उस पर बहुत जादा जोड़ देना अनिवार्य है आवशक है बीना मास्क या फेस कवर के गर से बाहर निकलने की अभी कलपना करना भी सही नहीं है ये जितना खुद उस व्यक्ति के लिए खतरनाक है उतना ही उसके आसपास के लोगों के लिए भी इसलिए दोगज की दुरी का हमारा मंत्र हो दिन में कई बार 20-20 सेकंड के लिए साबुन से हाथ दोनी की बात हो सेनिटाइजर का इस्तिमाल हो ये सभी बहुत गंबीरता से किये जाने चाहिए खुद की सुरक्षा के लिए परिवार की सुरक्षा के लिए विशेशकर गर के बच्चों और बुजर्गों की सुरक्षा के लिए ये बहुत जरूरी है अब तक लगभग सारे आफिसे खुल चुके हैं प्राइवेट सेक्टर में भी लोग आफिस जाने लगे हैं बाजारों में सडकों पर बीड बढ़ने लगी है तो इस सारे उपाए ही कोरोना को तेजी से फैलने से रोकने में मददगार होंगे थोड़ी सी भी लापरवाई थोड़ी सी भी डिलाई अनुशासन में कमी कोरोना के खिलाप हम सभी की लड़ाई को कमजोर करेगा और इतने दिनों की जो तफस्या है उस पर पानी फिर जाएगा हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि हम कोरोना को जितना रोक पाएंगे उसका बढ़ना जितना रोक पाएंगे उतना ही हमारी अर्थववस्ता खुलेगी हमारे दप्तर खुलेंगे मार्केट खुलेंगे ट्रांस्पोर्ट के साधन खुलेंगे और उतने ही रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे साथियों आने वाले दिनों में अलग अलग राज्यों में एकनोमिक एक्टिविटी का जिस तरफ विस्तार होगा उससे मिले अनुभव दूसरे राज्यों को भी बहुत लाब पहुँचाएंगे बीते कुछ हफ्तों के प्रयासों से हमारी अर्थेववस्ता में ग्रीन सूट्स दिखने लगे हैं पावर कंजम्शन जो पहले गड़ता जा रहा था वो अब बढ़ना शुरू हुआ है इस साल माई में फर्टिलाइजर की सेल बीते साल माई की अपेक्षा दो गुनी हुई है इस बार खरीब की बुगाई बीते साल की अपेक्षा करीब बारा तेरा परसंट जादा हुई है टू विलर्स का प्रोडक्षन लॉकडाउन से पहले के स्तर का करीब करीब सत्तर प्रतिशक तक पहुच चुका है रिटेल में डिजिटल पेमेंट भी लॉकडाउन से पहले के स्तिती में पहुच चुका है इतना ही नहीं मही में टोल करेक्शन में बड़ोत्री होना एकनॉमिक एक्टिविटी में बृद्धी को दिखाता है लगातार तीन महेने तक एक्टिवर्ट में कमी के बात जूर में एक्सपर्ट फिर से बौंस बैक करके पिछले साल के प्री गॉविर्ट पिरियड में पहुँच गया है यह तमाम संकत है जो हमें प्रोफाहित कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए प्रेडित कर रहे हैं साथियों आप पैसे अधिकतर राज्यों में एग्रिकल्चर, होटिकल्चर, फिशरीज और MSMEs का हिस्सा बहुत बड़ा है आत्मन निर्भर भारत अभ्यान के तहट बीते कुछ दिनों से इन तमाम सेक्टर्स के लिए अनेक प्रावधान किये गए हैं MSMEs को सपोर्ड करने के लिए अनेक फैसले हाल में लिये गए हैं समय बद्ध तरीके से MSMEs को बैंक से क्रेडित दिलाने का प्रयास हो रहा है 100 करोड रुपिय तक के टर्न ओवर वाले उद्योगों को 20% अतिरिक क्रेडित के आटोमेटिक इंक्रीज का लाब दिया गया है अगर हम बैंकर्स कमिटीज के माध्यम से ये सुनिश्चित करेंगे कि उद्योगों को तेजी से क्रेडित मिले तो वो जल्द से जल काम शुरू कर पाएंगे लोगों को रोजगार दे पाएंगे सात्यों हमारे यहाँ जो smaller factories है उन्हें guidance की handholding की बड़ी ज़रूरत है मुझे पता है आपके नेत्रूतों में इस दिशा में काफी काम हो रहा है ट्रेड और इंडस्ट्री अपनी पुरानी रफ्तार पकड़ सकें इसके लिए value change पर भी हमें मिलकर काम करना होगा राज्यों में जहां कहीं पी specific economic activity points है वहाँ 2400 घंटे काम हो सामानों की loading unloading तेजी से हो एक सहर से दूसरे सहर तक सामान जाने में स्थानी स्तर पर किसी तरह की दिक्कप ना हो तो economic activity और तेजी से बढ़ेगी साथियों किसान के उत्पात की marketing के ख्षेतर में हाल में जो reforms किये गए हैं उससे भी किसानों को बहुत लाब होगा इससे किसानों को अपने उपज बेचने के लिए नए विकल्प उपलब्द होंगे उनकी आय बढ़ेगी और खराब मौसम के कारण स्टोरेज के अभाव के कारण उनको जो नुक्सान होता था उसे भी हम कम पर कर पाएंगे जब किसान की आय बढ़ेगी तो मनिश्चित रुप से दिमान भी बढ़ेगी और राजगी अर्थिवस्ता की गती भी बढ़ेगी विशेशत तोर पर नौर्थीश और हमारे आदिवासी इलाकों में फार्मिंग और होटी कल्चर इसके लिए अनेक अवसर बनने वाले हैं आउर्गनिक प्रोडक्ट सो बांबू प्रोडक्ट सो दूसरे ट्राइबल प्रोडक्स हो उनके लिए नये मारकेट का अद्वार खुलने वाला है लोकल प्रोडक्ट के लिए जिस क्रेश्टर बेज रुणन दीती में जोशना की गई है उसका भीलाप हर राजगये को होग इसके लिए जरूरी है कि हम हर ब्लॉक हर जीले में ऐसे प्रोड़क्स की पहचान करें जिनकी प्रोसेसिंग या मार्केटिंग करके एक बहतर प्रोड़क्स हम देश और दुनिया के बाइजार में उतार सकते हैं साथ्यों बीते दिनों आत्मन दिर्भर्थ भारत अभियान के तहट जितनी भी गोच्णाय की गई हैं वो एक निश्चित समय सिमा के भीतर जमीन पर उत्रे इसके लिए हमें एक जूट होकर काम करना है इस प्रिष्ट भूमी में करोना से लड़ाई और एकनोमिक एक्टिविटी से जुड़े आपके जो सुजाव हैं जो तयारिया हैं वो जानने के लिए मैं बहुत उत्सुख हूँ और मुझे पका विश्वास है कि अनुभव के आधार पर आपकी जो बाते आएगी वो आने वाले रणदिती बनाने में बहुत काम आएगी मैं ग्रहमंत्री जी से आगर करता हूँ कि वे आगे की चर्चा का संचालन करे